Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे बीए कॉमर्स के प्रैक्टिस सेट की। ये प्रैक्टिस सेट हम चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे, तो आपको सारे चैप्टर्स के प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो आप डेली इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कीजिए और कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, हम उसको अलग से डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। देखिए यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है, the job of an accountant is dash in nature, यानी कि जो अकाउंटेंट की जो जॉब होती है वो किस तरह की नेचर की होती है, एनालिटिकल, क्लरिकल, रूटीन या फिर नन ऑफ दिस। बताइए क्या होगा आंसर, क्या होगा आंसर। देखिए अगर हम बात करें एक अकाउंटेंट की तो आपको पता है अकाउंटेंट का काम होता है जो भी, अ, अकाउंट के हमने रिकॉर्ड करके रखे हैं उनको, अ, देखना कि वो सही है या नहीं, उनकी रिकॉर्डिंग सही से हुई है नहीं, तो एक तरह से एनालिटिकल काम हो गया। तो इनका जो जॉब होता है वो एनालिटिकल नेचर का होता है। ठीक है, पूरा एनालिसिस किया जाता है कि सही तरह से, अ, डॉक्यूमेंट्स, अ, प्रिपेयर किए गए हैं नहीं, उनको जो भी रूल्स हैं हमारे अकाउंट्स के रिलेटेड, जो कि पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट और आपने नॉमिनल अकाउंट पढ़ा होगा, और वो उसके अकॉर्डिंग उसको रिकॉर्ड किया गया है या नहीं, ये सारी चीज़ें देखते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए, एनालिटिकल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following items is treated as tangible fixed assets। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा आइटम है जो कि हम टेंजिबल फिक्स्ड असेट की तरह ट्रीट करते हैं। Goodwill, land and building, trademark या कॉपीराइट। सिंपल है, जल्दी से आंसर करिए, क्या हो जाएगा। टेंजिबल फिक्स्ड असेट की बात की जा रही है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर टेंजिबल फिक्स्ड असेट में क्या आ जाएगा हमारा, अ, land and building fix asset है और ये टेंजिबल भी है। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, गुडविल ये सब क्या, क्या है, इंटेंजिबल है, इनको हम टच नहीं कर सकते, जबकि हम लैंड एंड बिल्डिंग को टच कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। The information involved in the annual financial statement of an enterprise pertains to, यानी कि आपको इसमें बताना है, अ, ऐसी कौन सी इन्फो, एक अगर हम बात करें एंटरप्राइज के लिए तो वहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए कौन-कौन सी इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड की जाती हैं, individual business enterprise, the economy as a whole, business industry या फिर नन ऑफ द अबव।
किससे रिलेटेड इंफॉर्मेशंस होती हैं? देखिए यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए बात की जा रही है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हमारी इन्वॉल्व है वो है हमारी इंडिविजुअल बिजनेस एंटरप्राइज से रिलेटेड, यानी कि एक इंडिविजुअल बिजनेस, अ, किस तरह से रन कर रहा है, कैसा उसका काम है, कौन-कौन से मेथड फॉलो किए जा रहे हैं, ये हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पता चलते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। अब इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि जो कि अकाउंटिंग है वो हमारा सिर्फ बिजनेस ट्रांजैक्शंस की रिकॉर्ड, अ, को रिकॉर्ड करता है केवल। सेकंड ऑप्शन हमारा बता रहा है कि amount own to outsiders other than proprietor is called capital, यानी कि कोई भी ऐसा अमाउंट जो कि आउटसाइड से लिया गया है, अ, प्रोप्राइटर को छोड़कर, तो वो हमारा कैपिटल है। थर्ड ऑप्शन हमारा बोल रहा है debit means decrease in assets, यानी कि डेबिट का मतलब होता है असेट्स में डिक्रीज आ जाना, यानी कमी आ जाना। या फिर डी ऑप्शन है हमारा accounting is the language of business. बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है। देखिए, अ, एक एक ऑप्शन को अच्छे से समझते हैं। फर्स्ट यहाँ पर बोल रहा है accounting involves only the recording of business transactions. ये तो ऑप्शन बिल्कुल गलत हो गया, क्योंकि अकाउंटिंग में रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग, समराइजिंग ये सारी चीज़ें आती हैं। सिर्फ रिकॉर्ड करना हमारे अकाउंटिंग का पार्ट नहीं है, इसलिए ये कट गया। सेकंड है अमाउंट, अ, कैपिटल की बात करें, और आपको पता है कैपिटल वो अमाउंट होता है जो कि एक ओनर या फिर एक प्रोपराइटर अपने बिजनेस में लगाता है, वो उसके लिए कैपिटल है, तो ये भी कट गया। फिर है debit mean decrease in assets. Debit mean decrease in assets ये नहीं होता, डेबिट का मतलब होता है हमारे एक्सपेंसेस, डेबिट का मतलब होता है हमारा लॉस। ठीक है, नेक्स्ट है accounting is the language of business, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि अकाउंटिंग हमारे बिजनेस की लैंग्वेज को बताता है। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। Which accounting concept is also known as periodicity, uh, assumption? अब यहाँ पर आपको बताना है, अ, अकाउंटिंग किस अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट में हम पीरियोडिसिटी अजम्पशन को लेते हैं। Money measurement concept, going concern concept, accounting period concept या फिर अकाउंटिंग एंटिटी कॉन्सेप्ट। बताइए। ये सारे कॉन्सेप्ट आपको पता है ना? अगर नहीं पता है तो प्लीज़ बता दीजिए, हम इसको एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। बहुत सिंपल है।
देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें पीरियोडिसिटी अजम्पशन की, तो ये यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट। इसके अंदर ये कहा गया है कि जो हमारा अकाउंटिंग होती है वो हमारी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पर होती है, यानी कि आपको पता है अकाउंटिंग पीरियड हमारा कितना होता है, ट्वेल्व मंथ का होता है। अभी ट्वेल्व मंथ कहीं से भी स्टार्ट हो सकते हैं, ये डिपेंड करता है बिजनेस पर। वो या तो जनवरी टू दिसंबर अपना टाइम पीरियड लेके चल सकते हैं, या फिर मार्च से अप्रैल, या फिर अप्रैल से मार्च। और, अ, कुछ बिजनेसमैन अपने अकाउंटिंग, अ, जो उनका पीरियड होता है उसको वो दिवाली से दिवाली मानते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि वो कौन सा पीरियड ले रहे हैं, लेकिन सबका पीरियड ट्वेल्व मंथ तक होता है, ठीक है। गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट देखिए यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट का मतलब होता है कि हम जो भी बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं वो ये सोच कर चल रहे हैं कि हमारा जो बिजनेस है लॉन्ग टाइम तक वर्क करेगा, ठीक है। मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट में होता है कि उन, अ, ट्रांजैक्शंस को इंक्लूड किया जाता है जिनको हम मनी में मेजर कर पाएँ, यानी कि वो मॉनेटरी एस्पेक्ट में होने चाहिए। अकाउंटिंग एंटिटी का मतलब ये होता है एक बिजनेस की अपनी खुद की एंटिटी है, उसका ओनर और उस बिजनेस की एंटिटी दोनों सेपरेट है, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। Revenue is generally recognized at the point of sale, which principle is applied herein? बताइए, जो रेवेन्यू है वो हमारा जनरली, अ, सेल के समय रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो ये प्रिंसिपल हमारा क्या बताता है, किसके अंदर है, कंसिस्टेंसी, मैचिंग, रेवेन्यू रिकॉग्निशन या फिर कॉस्ट प्रिंसिपल। देखिए यहाँ पे ज़्यादा डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है, हम, अ, यहाँ पर साफ देख सकते हैं रेवेन्यू रिकॉग्निशन के अंदर ये हमारा बात कही गई है। रेवेन्यू रिकॉग्निशन का मतलब होता है जहाँ पर हम ये रेवेन्यू को देख पाएँ कि हमारी सेल हुई है, यानी कि हमें कुछ रिसीव हुआ है, यानी कि हमारे, हमने कुछ ना कुछ सेल किया है। अब वो चाहे कुछ सेल किया हो, चाहे हमने अपनी सर्विस सेल की हो, ठीक है। मैचिंग का मतलब होता है डेबिट और क्रेडिट मैच होने हैं, यानी कि दोनों साइड मैच होने हैं। कंसिस्टेंसी का मतलब होता है हम कोई भी मेथड अडॉप्ट कर रहे हैं तो उसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है हमने एक साल कोई और मेथड अडॉप्ट किया, दूसरे साल कोई और मेथड अडॉप्ट किया, तो इससे क्या होगा, हम कभी भी अपने, अ, फर्म की बैलेंस शीट को अपने फर्दर फ्यूचर के लिए हेल्प में नहीं ले पाएँगे, क्योंकि हमने पहले कोई और मेथड अडॉप्ट किया था तो हमारा जो अमाउंट था या हमारी, अ, कंपनी के जो प्रॉफिट्स थे वो कुछ और थे। अब हमने कोई और मेथड अडॉप्ट कर लिया तो हम उससे क्या होगा, उससे हेल्प नहीं ले सकते, कंपैरिजन नहीं कर सकते, इसलिए कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। कॉस्ट प्रिंसिपल में हम, अ, अपने जो भी कंपनी के अंदर गुड्स या सर्विस की बात करते हैं तो वो कॉस्ट के बेसिस पे की जाएगी, उनका, अ, कैलकुलेशन होगा कि कितनी कॉस्ट पर्टिकुलर वन यूनिट पर आ रही है, ठीक है। तो हमारा कॉस्ट प्रिंसिपल है। नेक्स्ट आइए।
The assumption that a business enterprise will not be sold or liquidated in the near future is also, uh, is known as, यानी कि एक ऐसी अजम्पशन जिसमें हमारा बिजनेस एंटरप्राइज सोल्ड नहीं होगा और ना ही लिक्विडेट होगा नियर फ्यूचर में, वो हम क्या कहेंगे। अभी अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, आप इजीली बता सकते हैं। ऑप्शंस हैं monetary unit, going concern, conservatism या फिर पीरियोडिसिटी। बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी गोइंग कंसर्न, क्योंकि अभी भी मैंने कहा कि गोइंग कंसर्न में हम ये एजम्पशन लेके चलते हैं कि हमारा बिजनेस जो है वो लॉन्ग टाइम तक चलेगा, हम इसको ना ही सोल्ड करेंगे और ना ही हम इसको शट डाउन करेंगे, ना ही लिक्विडेट करेंगे, ठीक है, लॉन्ग टर्म तक हम इसको चलाएँगे, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा गोइंग कंसर्न राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Companies must prepare financial statement at least yearly due to the assumptions of, यानी कि कंपनी जो है वो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करेगी ईयरली बेसिस पर, अब वो कोई भी टाइम पीरियड हो, तो ये एजम्पशंस हमारी किसके कारण होती है, पीरियोडिसिटी, कॉस्ट बेनिफिट, कंजर्वेटिज्म या फिर मैचिंग। अब ये सारे मैंने आपको बता दिए हैं तो आप इजीली इसका आंसर कर सकते हैं कि ऐसी कौन सी एजम्पशंस हैं जिसके बेसिस पर हम ये, अ, ईयरली का कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं। क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पीरियोडिसिटी, ठीक है, यानी कि एक पर्टिकुलर पीरियड हम मानेंगे जिसके बेसिस पर हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आइए, following the W D V written down value method of depreciating a particular asset year after year, state the name of the relevant accounting principle applied here. यानी कि जब हम रिटन डाउन वैल्यू मेथड, अ, जो हमारा Depreciation का है उसको हम ईयर आफ्टर ईयर, अ, जो हमारी वैल्यू निकल कर आती है तो वो हमारे किस प्रिंसिपल, अकाउंटिंग प्रिंसिपल में से रिलेटेड है या फिर रेलेवेंट है, बताइए। कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल की बात करती है, materiality principle, full disclosure principle या फिर कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल।
क्या हो जाएगा आंसर? देखिए यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि देखिए कंसिस्टेंसी की यहाँ पे बात की जा रही है, यानी कि अगर हम किसी भी असेट पर written down value method adopt कर रहे हैं तो हमें हर साल वही करना है। अगर हम अपना चेंज कर देंगे तो हमारी जो असेट की जो रियल वैल्यू है वो निकल कर नहीं आएगी। इसलिए हम अगर एक साल हमने ये वाला मेथड अडॉप्ट किया है तो नेक्स्ट ईयर भी हमें वही करना है, तो कंसिस्टेंसी हमें बना के रखनी है, ठीक है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the primary qualities that make accounting information useful for decision making are, यानी कि अब आपको यहाँ पर बतानी है प्राइमरी क्वालिटीज जो कि हमारे इन्फॉर्म अकाउंटिंग इंफॉर्मेशंस जो होती हैं उस वो हेल्प करेंगे हमारे डिसीजन लेने में। कौन कौन से हैं? Comparability and consistency, materiality and timeliness, relevance and reliability या फिर रिलायबिलिटी एंड कंपेरेबिलिटी। बताइए, प्राइमरी क्वालिटी बतानी है आपको। वैसे तो ये सारी ही क्वालिटीज हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा? देखिए कंपेरेबिलिटी एंड कंसिस्टेंसी ये तो होनी ही चाहिए, लेकिन ये प्राइमरी नहीं है, इससे हम ये नहीं कह सकते कि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है बिल्कुल सही है। मटेरियलिटी एंड टाइमलीनेस भी बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट दे रखा है रेलिवेंस एंड रिलायबिलिटी, यानी कि जो भी इन्फॉर्मेशन है रेलिवेंट है और रिलायबल है, यानी कि अब जो भी इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर रहे हो वो आपके लिए बिल्कुल करेक्ट है, वो आपके रिलायबल भी है, यानी कि वो आगे चेंज नहीं होगी, रेलेवेंट भी है। तो इससे क्या होगा, ये बाकी की जो रिमेनिंग है वो अपने आप वर्क करेंगी। रिलायबल होगी तो कंपैरिजन में हेल्प होगी, ठीक है, और रेलिवेंट हो तब भी कंपैरिजन में हेल्प होगी, टाइमलीनेस भी होगा उसके अंदर। इसलिए यहाँ पे रेलिवेंस एंड रिलायबिलिटी हमारा प्राइमरी क्वालिटी है। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। होप यहाँ पर सारी चीज़ें अब तक जितने भी क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं आपको क्लियर हैं। फिर भी कोई भी पॉइंट या कोई भी वर्ड में आपको दिक्कत है तो आप प्लीज़ बता दीजिएगा, एक एक चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। अभी काफ़ी टाइम है एग्जाम के लिए, तो दे आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है which of the following equation is correct, आपको बताना है इसमें से कौन सी इक्वेशन करेक्ट है। Assets equal to liabilities minus capital, B है हमारा assets equal to capital minus liabilities, C है assets equal to liabilities plus capital and D है हमारा assets equal to external equities. बताइए।
कौन सी इक्वेशन आपको करेक्ट लग रही है? देखिए इस तरह की चीज़ करने से पहले आप खुद ही अपने आप एक, अ, चार्ट बना लीजिए। आप बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं तो किस तरह का फॉर्मेट होता है उसका। देखिए यहाँ पर होती है हमारी असेट, ये होती है हमारी कैपिटल एंड ये होती है हमारी लाइबिलिटीज, यानी कि कैपिटल और लाइबिलिटीज प्लस होंगी और वो हमारे इक्वल होंगी एसेट के। अब ये देख लीजिए आपको कहाँ पे मैच कर रहा है। Assets liabilities minus capital cut गया, असेट्स कैपिटल माइनस लाइबिलिटीज ये भी कट गया, assets equal to liabilities plus capital ये बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, सिंपल है, इजीली आपने ये निकाल लिया इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट आइए, the liabilities of a firm are rupees six thousand and the capital of the proprietor is rupees four thousand, the total assets are. बहुत ही सिंपल है, अभी जो मैंने आपको चार्ट बताया था उसके बेसिस पे आप इसका आंसर निकाल लीजिए। सिक्स थाउजेंड होगा असेट्स की वैल्यू, टू थाउजेंड, टेन थाउजेंड या फिर फाइव थाउजेंड। बताइए क्या होगा आंसर। सिंपल है। इस तरफ हमारे आती है लाइबिलिटीज एंड कैपिटल, कितना हो गया दस हज़ार, और जी, जी इस तरह तरफ जो हमारी लाइबिलिटीज़ का पोर्शन असेट्स के बराबर होना चाहिए, तो यानी कि असेट्स हमारी कितनी है, ये भी हमारी दस हज़ार है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a firm borrows a sum of money then there will be, यानी कि अगर कोई फ-, जो फर्म है वो बोरो करती है अमाउंट को तो वो हमारे लिए क्या है, कैपिटल में इंक्रीमेंट है, कैपिटल में डिक्रीमेंट है, या फिर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, या फिर नन ऑफ this. बताइए। देखिए बहुत सिंपल है, अगर आपने कोई भी अमाउंट बोरो किया है कहीं से भी, ठीक है, और उसको फर्म में लगाया है तो आपकी कैपिटल तो इंक्रीज हो जाएगी, लेकिन साथ ही साथ असेट साइड जो आप शो करते हैं क्रेडिटर्स, ठीक है, करंट असेट्स में क्रेडिटर्स, वो भी आपके बढ़ जाएँगे। तो एक तरह से क्या होगा, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा क्योंकि यहाँ भी बढ़े और वहाँ भी बढ़ गया, दोनों का अमाउंट इक्वल हो गया। जैसे कि फ-, फॉर एग्जाम्पल लाइबिलिटीज आपकी बढ़ गई पाँच हज़ार, पचास हज़ार से, और वहाँ पे, अ, कर-, करंट असेट्स की बात करें तो करंट असेट्स में हम शो करेंगे क्रेडिटर्स, वो भी बढ़ गए आपके पचास हज़ार से, तो क्या हो गया, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा, तो नो इफेक्ट इन कैपिटल। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, bank overdraft account is personal account, real account, nominal account या फिर नन ऑफ these. बताइए बैंक ओवरड्राफ्ट जो है हमारा किस तरह का अकाउंट है।
मैंने ये सारे अकाउंट्स आपको बहुत अच्छे से समझाए हैं, तो आपको खुद पता होना चाहिए पर्सनल में क्या आता है, रियल में क्या आता है, नॉमिनल में क्या आता है। और अगर आप नए हैं, आपको नहीं पता तो प्लीज़ बता दीजिएगा, एक बार और अच्छे से मैं डिस्कस कर लूँगी, ठीक है। देखिए बैंक ओवरड्राफ्ट की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। बैंक ओवरड्राफ्ट हमारा पर्सनल अकाउंट में कंसिडर किया जाता है, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। Drawings account of the proprietor is, यानी कि कोई भी प्रोप्राइटर का जो ड्राइंग अकाउंट है वो क्या है, पर्सनल, रियल, नॉमिनल या फिर नन ऑफ these. देखिए ड्राइंग अकाउंट क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, पर्सनल अकाउंट में कंसिडर किया जाता है। ये सारे अकाउंट आपको नहीं पता है तो बता दीजिएगा, हम अच्छे से डिस्कस कर लेंगे क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चार से पाँच क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं आपके एग्जाम में। Bank account is personal account, real account या फिर नॉमिनल अकाउंट। क्या हो जाएगा आंसर, ए हो जाएगा, पर्सनल अकाउंट। बैंक अकाउंट हमारा पर्सनल अकाउंट में कंसिडर किया जाता है। नेक्स्ट है purchase account is real account, nominal account या फिर पर्सनल अकाउंट। क्या हो जाएगा आंसर, परचेज हमारा कैसा है, रियल अकाउंट है, ठीक है, ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है गुडविल अकाउंट is, अब गुडविल हमारा किस तरह का अकाउंट है, real account, nominal account, personal account या फिर नन ऑफ these. Goodwill कौन सा हो जाएगा, गुडविल हमारा है रियल और कौन सा इंटेंजिबल, क्योंकि टच नहीं कर सकते इसलिए रियल इंटेंजिबल अकाउंट्स है। ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है bad debts recovered account is, अब बैड डेट हमारे रिकवर हो रहे हैं तो ये हमारे किस तरह का अकाउंट है, पर्सनल है, नॉमिनल है, रियल है या फिर नन ऑफ these. देखिए इस तरह के क्वेश्चंस आप तभी पढ़ पाएँगे जब आपको पर्सनल अकाउंट, नॉमिनल और रियल इन सब के बारे में पता होगा, ठीक है। तो पहले उसको पढ़िए, जाके देखिए, वो वीडियो आपको मिल जाएगी। दो से तीन वीडियोस मैंने इस टॉपिक पे बना रखी हैं और फिर भी उससे समझ ना आए तो आप बताइएगा, हम दोबारा से डिस्कस कर लेंगे। ऑप्शन यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, बी, ये हमारा नॉमिनल अकाउंट है, क्योंकि ये हमारा क्या है, बैड डेट हमारा किस तरह का अकाउंट है, लॉस में आता है हमारा, ठीक है।
नेक्स्ट है इंटरेस्ट एक्रूड अकाउंट इज, अब कोई भी इंटरेस्ट अक्रूड अकाउंट है वो हमारा किस में कंसिडर करते हैं, पर्सनल अकाउंट में, रियल अकाउंट में, नॉमिनल अकाउंट में या फिर नन ऑफ दीज। क्या होगा आंसर? आंसर यहाँ पर हो जाएगा B, nominal account. Interest accrued account हमारा नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। होप यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट लगता है कमेंट सेक्शन में बताइए। आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको अपनी कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। होप आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। किसी भी तरह का डाउट हो आप पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स या शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।